डियर स्टूडेंट्स, आज हम साइन ए एक्स और cos A x Q x equal to sine x cos A x हो तो हम पी आई फाइंड आउट करना सीखेंगे। अर्थात one upon f D sine x एवं one upon f D cos A x ज्ञात करना। तो देखो, इन पे चर्चा करते हैं। साइन एक्स पे हम डी ऑपरेट करेंगे तो a cos x D two sine x equal to minus a square sine x, D three sine x equal to इसका फिर डेरिवेटिव करेंगे तो minus a cube sine cos x, फिर डी फोर करेंगे तो sine a x equal to a four sine x. इस प्रकार हम रिजल्ट देखते हैं कि देखो दो बार डेरिवेटिव किया तो क्या आया, माइनस ए स्क्वायर, मतलब दो बार ऑपरेट किया तो ए की पावर तो टू आई। देखो एक बार ऑपरेट किया तो ए आया, दो बार किया तो ए स्क्वायर, तीन बार किया तो क्यूब, फोर बार किया तो फोर। अब बात करते हैं प्लस माइनस के बाद। देखो डी टू पर क्या आया, माइनस, डी थ्री पर चेंज नहीं हुआ, डी फोर पर चेंज होगा, इसी प्रकार होगा। तो हमने क्या रिजल्ट निकाला कि डी स्क्वायर मतलब डी टू दो बार ऑपरेटर करने पर क्या है, माइनस ए स्क्वायर। फिर इसकी अगर पावर चलेंगे, जैसे फोर पे क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, फिर सिक्स पे फिर नेगेटिव हो जाएगा, फिर एट पे फिर पॉजिटिव, तो मतलब डी टू की होल पावर होंगी, जैसे टू पे माइनस है और जैसे यहाँ एन का मान वन रखेंगे तो डी टू आएगा, माइनस में आएगा, फिर टू रखेंगे प्लस में हो जाएगा। इस टाइप हम ये रिजल्ट लिख सकते हैं। तो अर्थात f of D square sine x equal to क्या है, f of minus a square, मतलब जहाँ डी स्क्वायर है वहाँ हम क्या लिख सकते हैं, माइनस ए स्क्वायर, ठीक है ना। तो इससे हम दोनों तरफ ऑपरेट कर देंगे one upon f of D square से, तो हमारा क्या फॉर्मूला बनेगा, यहाँ से हमें प्राप्त होगा one upon f of D square sine x equal to one upon f of minus a square sine x, जहाँ क्या है f of minus a square does not equal to zero होना चाहिए। इसी प्रकार one upon f of D square cos x में भी क्या बनेगा, one upon f of minus a square cos x where f of minus a square does not equal to zero. अब हम ये बात करेंगे जब ये जीरो हो तो क्या होगा। इसमें तो हमें ये ध्यान रखना है कि फंक्शन को डी स्क्वायर का फंक्शन होना चाहिए और वहाँ डी स्क्वायर की जगह हम क्या रख देंगे, माइनस ए स्क्वायर। अभी हमने पीछे क्या पढ़ा था, यहीं की पावर ए एक्स हो तो डी की जगह ए रखते थे, डी की जगह ए रखते थे, नोट करने लायक बात है। यहाँ डी स्क्वायर की जगह माइनस ए स्क्वायर रखें, ठीक है। जब f of minus a square equal to zero हो तो जैसे कि यहाँ है साइन ए एक्स है, अगर मैं डी स्क्वायर की जगह माइनस ए स्क्वायर लिखता हूँ तो ये शून्य हो जाता है, तो हम यहाँ डायरेक्ट ऐसे नहीं लिखेंगे। तो इसका ये रिजल्ट है minus x upon two a cos x और one point d square plus a square cos x equal to x upon two a sine x. इसमें देखो x upon two a coefficient है, यहाँ भी x upon two a coefficient है, याद रह जाएगा। यहाँ साइन एक्स है तो कोस एक्स, कोस एक्स है तो साइन एक्स, बात आती है माइनस की दिक्कत। तो आप एक तरीके से ये याद रखना कि साइन एक्स का समाकलन करते हैं तो क्या आता है माइनस कोस ए, यहाँ कोस एक्स का समाकलन करते हैं तो पॉजिटिव आता है। तो ये ध्यान रखने का तरीका है। तो ये चार फॉर्मूले, एक दो और ये तीन चार, ये चारों याद होने चाहिए। अभी हम ये भी चर्चा करेंगे किस प्रकार से आया, इसको हम इसका डेरिवेशन भी करेंगे, परंतु ये रिजल्ट हमें याद होने चाहिए हर हाल में, ये चारों रिजल्ट, ठीक है ना। एक ये है, दो और ये तीन चार। अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से। तो देखो यदि f of minus a square equal to zero हो तो हम किस प्रकार से वो रिजल्ट फाइंड आउट किया था अभी जो हमने लिखा है। ये सिंस हम ये जानते हैं cos a x plus iota sine a x is equal to e की पावर आयोटा ए एक्स होता है, ठीक है। तो हम ये ऑपरेट करते हैं one point d square plus a square plus iota one point d square plus a square equal to one point d square plus a square e की पावर आयोटा एक्स, ये हमने ऑपरेट कर दिया, ठीक है। अब हम राइट हैंड साइड पे बात करते हैं, इसको हम फैक्टर कर लिया हमने d plus iota a d minus iota e की पावर आयोटा एक्स। अभी हमने क्या पढ़ा है, डी की जगह मैं क्या रखूँगा, ई की पावर ए एक्स, मैंने सूत्र पढ़ा था, तो एक्स का कोफिशिएंट यहाँ क्या है आयोटा ए, तो ये आयोटा ए मैं डी की जगह रखूँगा, यहाँ मैं रखूँगा आयोटा ए रख दिया आयोटा ए, यहाँ रखूँगा आयोटा ए तो ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ नहीं रखूँगा, तो यहाँ तो मैंने रख दिया और यहाँ नहीं रखा, ठीक है। ये क्या होगा iota a iota a one point two iota a. ये डायरेक्ट फॉर्मूला भी है और एक ये सूत्र भी बताया था मैंने किस प्रकार आता है, तो आप कैसे भी हल कर सकते हो। तो यहाँ क्या आ जाएगा एक्स की पावर आयोटा एक्स, ये बहुत बार ऐसे यूज कर चुके हैं। अब ई की पावर आयोटा ए एक्स का फिर वही रूप लिखते हैं, तो ये तो क्या हो गया x upon two iota a cos a x plus iota sine a x. यहाँ से हम ये देखिए कोस ए एक्स है, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स अपॉन टू ए तो है, और वन अपॉन आयोटा को मैंने क्या किया आयोटा से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे भी आयोटा से, तो नीचे क्या होगा आयोटा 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 स्क्वायर, तो माइनस ऊपर आयोटा, तो minus iota x upon two a cos a x plus ये आयोटा से आयोटा कट गया x upon two a sine x. तो फाइनली हमारा रिजल्ट क्या है, लेफ्ट हैंड साइड हम क्या लेके चले थे, one upon D square plus A square cos x plus iota one upon D square plus A square sine x equal to x upon two a sine a x, ये टर्म मैंने पहले लिख दी, minus iota x upon two a cos x. तो कंपेयर करने पर हमें क्या प्राप्त होगा, ये कंपेयर करने पर आयोटा का coefficient equal to iota coefficient होगा, है ना। तो इस प्रकार से one upon D square plus A square cos x, ये मैंने यहाँ रखा, equal to x upon two a sine x, और ये one upon D square plus A square sine x, one upon D square plus A square sine x equal to minus x upon two a cos x, ये हमारा ये प्राप्त होता। तो वो दो रिजल्ट जो मैंने फाइनली ये लिखवाए थे वो हर हाल में याद होने चाहिए। इस प्रकार से हम फाइंड आउट कर सकते हैं और इसके ट्राई करना इस प्रकार से ही करना दो चार बार, तो आपके याद भी रहेगा और बहुत से क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें इस टाइप से करना पड़ेगा आपको, तो उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। इससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम देखते हैं अपन। देखो ये हमारी एक प्रॉब्लम है कि डी टू प्लस वन का whole square y equal to cos x sine two x. इसकी सहायक समीकरण क्या होगी, auxiliary equation m square plus one का whole square equal to zero, m equal to यहाँ से हम हल करेंगे क्या है प्लस माइनस आयोटा, और इसका भी होल स्क्वायर है तो ये दो बार आएगा plus minus iota. C F equal to क्या होगा, C one plus C two x cos x plus C three plus C four x sine x, ठीक है ना। Now P I particular integral equal to one upon F D होता है। ये टर्म तो हर किसी में शुरुआत तो यहीं से करना है, one upon F D, D square plus one का होल स्क्वायर आ जाएगा ना, one upon D square plus one का whole square cos x cos two x. अब इसको हम क्या करें, टू से ऊपर नीचे अगर मल्टीप्लाई कर लें तो ये नीचे टू मैंने लिख दिया, ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो two cos A cos B वो एक सूत्र बन जाएगा, तो उस इक्वल टू क्या होगा cos three x plus cos x, cos A plus B होता है प्लस ए माइनस बी, ठीक है। यहाँ से ये हमें आना चाहिए, अगर नहीं आता तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो, cos two x plus x plus cos two x minus x equal to, जब इसको खोलते हैं हम तो यहाँ इस पहले टर्म यही आएगी cos two x cos x minus sine two x sine x, और हम इसके प्लस में ये क्या करेंगे cos two x cos x plus sine two x sine x करेंगे ना, तो ये टर्म तो कट जाएंगे, तो क्या है इसके इक्वल टू क्या आया Two cos two x cos x. तो यही तो किया है मैंने, इसे टू से मल्टीप्लाई कर ऊपर और नीचे, है ना, अंश और हर को टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो two cos two x cos x equal to हमारा क्या है ये cos three x plus cos x, ये लिखा है मैंने। ये ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ की बातें हैं, थोड़ा रिवाइज कर लेना अगर नहीं आता तो, ठीक है। इससे हमें क्या होगा, one by two one point D square plus one का whole square cos three x plus one point two D square plus one का होल स्क्वायर कोस एक्स। अभी हमने रिजल्ट क्या पढ़ा है, डी स्क्वायर की जगह हम क्या लिखते हैं, माइनस ए स्क्वायर। ए क्या होता है, ये कोएफिशिएंट। तो यहाँ थ्री है, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो हम डी स्क्वायर की जगह क्या रखेंगे, माइनस नाइन। डी स्क्वायर की जगह रखेंगे तो ये स्क्वायर नहीं आएगा यहाँ। डी स्क्वायर की जगह मैंने क्या रखा, माइनस नौ, तो माइनस नौ और प्लस का वन क्या हो जाएगा, एट, एट का square sixty four, sixty four two जा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, ठीक है। तो ये तो इजीली हो गया। प्लस यहाँ देखो, अगर हम डी स्क्वायर की जगह इसका कोएफिशिएंट क्या है वन, तो वन का स्क्वायर क्या होगा वन, और फिर माइनस लगाएँ तो माइनस वन रखेंगे तो जीरो हो रहा है। तब हम उस तरीके से नहीं करेंगे, फिर हम ये प्रक्रिया करेंगे। तो इसमें वन पॉइंट टू इसको हमने क्या लिखा, D plus iota square D minus iota whole square cos x. चलो इसको हमने फिर वापस ऐसे लिख दिया क्योंकि हमें अलग से फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो ये टर्म मानो आपने ना, ठीक है। One point two D square plus one का होल स्क्वायर कोस एक्स, समीकरण एक नाम दे दिया मैंने इसको। अब हम क्या करते हैं, ये तो हल हो चुका है, इसको हल करने के लिए हम अलग से करते हैं। One point D square plus one का whole square cos x equal to one point D square plus one का होल स्क्वायर ई की पावर आयोटा एक्स का वास्तविक भाग, क्योंकि ई की पावर आयोटा एक्स को क्या लिख सकते हो, cos x plus iota sine x, तो उसका वास्तविक भाग निकालना। तो ये टर्म लेके चलते हैं हम वन पॉइंट, अब हमने इसको क्या लिखा, D plus iota D minus iota, इसका फैक्टर हो गया, ऊपर होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लगा दिया। अब देखो यहाँ ई की पावर में एक्स का कोएफिशिएंट क्या है आयोटा, तो आयोटा रखेंगे हम डी की जगह, तो यहाँ डी की जगह आयोटा रख दिया हमने, तो iota iota two iota two iota का whole square four iota square, तो फोर आयोटा स्क्वायर क्या होगा माइनस माइनस, यहाँ हम रख नहीं सकते क्योंकि जीरो हो जाएगा। अभी हमने सूत्र पढ़ा है, उसका क्या पढ़ा है कि अगर ये दो बार आ रहा है तो x square upon factorial two, बस इतना ही होता है। X square upon factorial two, two का मान टू ही होता है, फैक्टोरियल टू का मान टू होता है, ठीक है। अब इसको हम सिंपल फॉर्म में लिखें तो ये minus x square by eight cos x plus iota sine x, तो हमारा one point D two plus one का whole square cos x equal to क्या जाएगा, ये आएगा, ठीक है ना। वास्तविक भाग लेंगे हम, ये तो आयोटा को छोड़ देंगे, minus I x square upon eight cos x. तो फाइनली हमारा पी आई क्या जाएगा, one point One hundred twenty eight cos three x minus x square upon sixteen cos x. ये सिक्सटीन क्यों आया? क्योंकि यहाँ माइनस वन पॉइंट एट तो है और यहाँ जो हमने समीकरण एक नाम दिया था, यहाँ देखो इसके वन पॉइंट टू कोफिशिएंट और है, नीचे टू से भी मल्टीप्लाई, तो यहाँ क्या हो गया, इसको हमने क्या लिखा sixteen. Y equal to क्या होगा फाइनल रिजल्ट हमारा C F plus P I, तो y equal to C one plus C two x cos x plus C three plus C four x into sine x plus one upon one hundred twenty eight cos three x minus x square upon sixteen cos x. Thank you.